हेलो बच्चों, वेलकम टू द सेशन। कैसे हैं आप सभी लोग? बच्चों, आज के सेशन से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं NCET 2025 की प्रिपरेशन। सो वो सभी बच्चे जो 2025 में ITEP 4 year B.Ed में ADMISSION लेना चाहते हैं, उन सभी बच्चों के लिए ये सेशन होने वाला है। इस सेशन में आप सभी से मैं डिस्कस करने वाली हूँ इस एग्ज़ाम में कितने सब्जेक्ट्स होते हैं, मैं इस चैनल पर कौन-कौन से सब्जेक्ट्स आपके डील करने वाली हूँ, साथ ही जो हमारा पेड कोर्स होता है उसमें हम लोग कौन-कौन से सब्जेक्ट्स इंक्लूड करेंगे और उनका Syllabus क्या होने वाला है। सो, वो सभी बच्चे जो हमसे जुड़ना चाहते हैं NCET 2025 की प्रिपरेशन के लिए, आप सभी लोगों के लिए ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट सेशन होने वाला है। इसके साथ ही इस एग्ज़ाम को लेकर के, इस कोर्स को लेकर के आपके मन में जो भी डाउट है आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या फिर व्हाट्सएप पर मुझसे पर्सनली पूछ सकते हैं। Definitely I will clarify all the things that you must और you should need to know. Okay, right, so let's start this session. बच्चों, ये जो आपका NCET 2025 का एग्ज़ाम है, इससे आपको ADMISSION मिलने वाला है 4 ईयर ITEP B.Ed में, राइट। ये तो आप जानते हैं, 4 ईयर ITEP B.Ed में आपको ADMISSION मिलेगा, राइट। अब ये जो 4 ईयर ITEP B.Ed के लिए NCET exam होती है, इसमें आपको 7 सब्जेक्ट्स जो हैं, 7 सब्जेक्ट्स का आपको एग्ज़ाम देना होता है। ओके, नाउ इन 7 सब्जेक्ट्स में से जो 4 सब्जेक्ट्स हैं, 4 सब्जेक्ट्स आपके कहलाते हैं non domain subjects, non domain subjects, right. और जो 3 सब्जेक्ट्स होते हैं वो आपके होते हैं domain subjects, domain subjects, right. तो यहाँ पर इस चैनल पर स्पेशली मैं 4 NON DOMAIN SUBJECTS डील करती हूँ, जिसमें मेरा स्पेशलाइजेशन टीचिंग एप्टीट्यूड है। Okay, I am an educationist by profession, so teaching aptitude, general test, English और Hindi language for both the codes 101, 114, Hindi के लिए 102 एंड 115, ये सभी कोड्स के पेपर हम लोग इस चैनल पर डिस्कस करते हैं and with all the career guidance and counselling. ठीक है, तो आपके कैरियर में कोई भी ऊंच नीच चल रही है, कोई प्रॉब्लम है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो प्रिपरेशन के साथ साथ हम ये सारी चीज़ें भी डील करते हैं।
राइट। अब आप में से बहुत सारे बच्चों को ये डाउट होगा कि मैम नॉन डोमेन सब्जेक्ट्स में क्या-क्या कंपलसरी है। तो देखिए, टीचिंग एप्टीट्यूड और जनरल टेस्ट ये तो कॉमन सब्जेक्ट रहने वाले हैं, दो कॉमन सब्जेक्ट सभी के। बाकी लैंग्वेज आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं जो आपने ट्वेल्थ में पढ़ी है या जिसमें आप कंफर्टेबल हैं, ठीक है। तो आप इंग्लिश हिंदी तो ले ही सकते हैं, हिंदी हिंदी भी ले सकते हैं, इंग्लिश इंग्लिश भी ले सकते हैं, आप इंग्लिश मलयालम ले सकते हैं, कोई भी सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन लैंग्वेज के लिए आप बना सकते हैं। बात करते हैं डोमेन सब्जेक्ट्स की, तो ये जो डोमेन सब्जेक्ट्स होते हैं ये वो सब्जेक्ट्स हैं जिनके टीचर आप बनना चाहते हैं। तो सपोज़ आप पीसीबी या पीसीएम के हैं तो आपका फिज़िक्स केमिस्ट्री मैथ्स या फिर फिज़िक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी ये आपके डोमेन सब्जेक्ट्स हो जाएंगे। आर्ट्स वालों के लिए हिस्ट्री ज्योग्राफी इकोनॉमिक्स ऐसे ये डोमेन सब्जेक्ट्स होते हैं। डोमेन सब्जेक्ट्स को लेकर के डिटेल में हम लोग अलग से वीडियो करेंगे। फिलहाल यहाँ पर हम जो प्रिपरेशन करने वाले हैं उसकी जो है एक ऑलरेडी हमने पैड बैच जो कि एक ईयर लॉन्ग बैच होने वाली है ऐप पर ऑलरेडी स्टार्ट कर दी है। बच्चों इस साल हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं ईयर लॉन्ग बैच। ये ईयर लॉन्ग बैच है क्या एक्चुअली में, इसमें बच्चों हम लोग पूरा कॉन्सेप्ट समझेंगे, Syllabus के जितने भी टॉपिक्स हैं उनको बढ़िया से बेहतरीन तरीके से पढ़ने वाले हैं। प्लस जब ये Syllabus हमारा कंप्लीट हो जाएगा अप्रॉक्सीमेटली दिसंबर तक, then हम लोग इसी बैच में स्टार्ट करेंगे रिवीजन। तो ये जो बैच होने वाली है हमारी NCET 2025 NON DOMAIN COURSE की, इसमें हम लोग प्रिपरेशन प्लस रिवीजन दोनों करने वाले हैं। और ये जो हमारा रिवीजन वाला पार्ट है that will be completed from the, uh, till the March, March 2025। तो प्रिपरेशन प्लस रिवीजन टारगेट है हमारा मार्च 2025 तक जो है हम ये कंप्लीट कर लेंगे। मार्च के बाद आपके पास अप्रैल और मई पूरा पूरा बचता है फॉर फर्दर प्रिपरेशन, ठीक है। तो उसमें हम लोग टेस्ट सीरीज़ वगैरह कंप्लीट करने वाले हैं। नाउ बात करें कि भाई हमारी पढ़ाई होगी कैसे, क्या-क्या हम इसमें पढ़ने वाले हैं। और उसके भी पहले जो आप सभी लोगों की क्वेरी रहती है, इस बैच का जो है प्राइस पिछले दो सालों से बच्चों में NCET सेक्शन डील कर रही हूँ। At the lowest price complete pure and accurate content देने के साथ हम लोग लोएस्ट प्राइस पर भी जो है स्टडी कर रहे हैं। और इस साल भी इसका प्राइस बच्चों मैंने सेवन नाइन्टी नाइन रखा हुआ है। सो सेवन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपके four non domain subjects complete हो जाएंगे, राइट। अब क्या-क्या हम लोग इसमें पढ़ने वाले हैं उस पर बात करते हैं। चलिए, तो आप पढ़ कहाँ से पाएंगे ये? सबसे पहली चीज़, ये कोर्स जो है हमारा अवेलेबल है ऐप पर, Study of Education app, Study of Education app, जिसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अपनी ही ऐप है, उसे आपको डाउनलोड करना है। वहाँ पर ये NCET 2025, अ, जो है बैच ऑलरेडी स्टार्ट हो गया है 4 ईयर ITEP course का। आप वहाँ पर जा कर के इनरोल कर सकते हैं। ओके, यहाँ पर free PDFs, free videos and paid courses, test series वगैरह सारी चीज़ें अवेलेबल है। जैसे ही आप कोर्स में इनरोल होंगे इजीली आप उसको एक्सेस कर पाएंगे। सारी इन्फॉर्मेशन आपको ऐप पर ही मिलेगी, कब लाइव क्लास हो रही है, रिकॉर्डेड क्लासेस कब हैं, सारी चीज़ें, सारा शेड्यूल आपको ऐप पर मिलने वाला है। सो, सबसे पहले बच्चों NCET 2024 में जो इंग्लिश लैंग्वेज का पेपर है, दो लैंग्वेज हैं इंग्लिश की, है ना, आ, एक 101 है, एक 114 है। आप दोनों में से कोई सा भी कोड ले सकते हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इस, अ, इंग्लिश सब्जेक्ट के लिए ये सभी topics, parts of speech, sentence structure, sentence type, modifier, agreement, punctuation, clauses and phrases, voice, mood, direct, indirect speech, sentence, article, synonyms, antonyms, homophones, homograph, homonyms, idioms and, uh, conditional sentence modifiers, noun, verb form, word order, subject, uh, object, verb agreement, conjunctions and transitions, ये सारी चीज़ें हम लोग इसमें पढ़ने वाले हैं। तो ये पूरा हमारा इंग्लिश का Syllabus होने वाला है, जो कि हम live plus recorded, recorded form में कवर करने वाले हैं, राइट। इसके बाद बात आती है हिंदी की। तो हिंदी जो सब्जेक्ट होने वाला है, इसमें भी दो पेपर कोड आपको दिए गए हैं, 102 एंड 115, हिंदी भाषा का साहित्य और संचार के लिए हिंदी। इन सभी के लिए हम लोग डिटेल में ये सारे टॉपिक पढ़ने वाले हैं। अप्रॉक्सीमेटली 28 टॉपिक्स हैं जो हम लोग कवर करने वाले हैं in a, uh, structured manner. Okay, so आप देख पा रहे होंगे सारे टॉपिक्स यहाँ पर। फिर इसके बाद जो है बात आती है जनरल टेस्ट की, जो कि रियली रियली वेरी वाइड, बहुत बड़ा इसका जो है हम कह सकते हैं Syllabus है। सामने आपको 4 पॉइंट ही दिख रहे हैं, but actually it's very deep. हम टॉपिक्स लिख भी नहीं सकते, इतना ये डीप रहता है। कब कहाँ से कौन सा क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा हमें नहीं पता। तो कंप्लीट स्टैटिक जीके जो हमारी एग्ज़ाम में पूछा जाता है, किस तरफ से पूछा जाता है, उस एक्सपीरियंस को ले करके हम लोग स्टैटिक जीके को पढ़ने वाले हैं। पूरा कंप्लीट करंट अफेयर हम लोग देखने वाले हैं जो एग्ज़ाम में पूछा जाएगा। कंप्लीट अरिथमेटिक देखेंगे, जो कि मैं और हमारे एक सर हैं वो मिल करके इस मैथमेटिक्स सेक्शन को आपके लिए ईजी बनाएंगे। Then.
लॉजिकल रीजनिंग जो है ये मैं लूँगी पूरा वर्बल एंड नॉन वर्बल आप सभी बच्चों के लिए। So it's a very very deep. So जितना जल्दी आप इस, अ, ची-, इन चीज़ों को स्टार्ट कर दें पढ़ना, कोर्स में है तो कोर्स में, नहीं तो आप अपने से भी इसके प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। डेली आपको न्यूज़पेपर देखना है, जीके करंट अफेयर आपको अपना स्ट्रॉन्ग रखना है, राइट। देन उसके बाद आता है teaching aptitude. So teaching aptitude के 80 मार्क्स, जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ कि इन 80 मार्क्स के लिए आपको बेफिक्र रहना है। इस बार भी जो हमने बैच ली थी, और यकीन मानिएगा मैं आप सभी लोगों के सामने वो क्वेश्चन पेपर भी सॉल्व करूँगी। आप पाएंगे कि जो चीज़ें Syllabus में दी है उससे कहीं बाहर की चीज़ें पूछेगी, और वो सारी चीज़ें ड्यूरिंग द डिस्कशन हमने क्लासरूम में कंप्लीट की थी। तो बच्चों कहते हैं ना कि ज़रूरी नहीं है कि जो सामने लिखा है उसी में से सब कुछ पूछा जाएगा। इसीलिए टीचर की इम्पोर्टेंस होती है कि जब हम टीचर से कनेक्ट करते हैं, पढ़ते हैं, तो एक के साथ चार नई बातें और हमारे सामने आती है, और उन्हीं बातों से हम जो है लाइफ लेसन और वही बातें हमें कहाँ काम आ जाती है हम खुद भी नहीं जानते। तो इस बार के पेपर में भी ऐसा ही हुआ कि ड्यूरिंग द डिस्कशन जो बातें हमने की थी उनसे पेपर निकल करके आया एज़ कंपेयर टू जो यहाँ एज इट इज़ दिया हुआ है। सो, अ, 80 मार्क्स का ये जो सेक्शन होने वाला है टीचिंग एप्टीट्यूड का, ये भी मैं ही डील करूँगी आप सभी लोगों के लिए। तो Hindi, English, complete teaching aptitude and half of the general test मैं सुखदा त्रिवेदी आप सभी बच्चों को इस बैच में पढ़ाने वाली हूँ। बाकी यूट्यूब पर हम लोग लगातार प्रैक्टिस करते रहेंगे, नए नए टॉपिक्स को पढ़ते रहेंगे जो हमारी NCET exam से रिलेटेड हैं। सो ये थी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जो है NCET 2025 की जो हमारी प्रिपरेशन स्टार्ट हो रही है उसके लिए। आई होप कि आप जुड़ेंगे हम सबसे एंड, uh, हम लोग साथ में मिलकर इस एग्ज़ाम को, uh, क्लियर करने की पूरी पूरी तैयारी करेंगे। Thank you so much for joining in. Soon we'll, we will meet into the next session. Till then, bye bye and take care.